नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। जिस शेयर के बारे में बात कर रहा हूं इसके बारे में मैंने आप सभी के साथ कल रात लास्ट वीडियो में शेयर करा था कि यहां बड़ी गिरावट हो सकती है और उसके पीछे का रीजन भी आप सभी के साथ शेयर करा था। और आज स्टॉक अराउंड 14% डाउन है। इसके पीछे का रीजन बताता हूं पहले मैं आपको। पहले स्टॉक का नाम बताता हूं, Gmm Pfaudler। लेकिन बात सिर्फ यहीं खत्म नहीं हुई, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक है उनके लिए भी जो पैसा बनाना चाहते हैं और उनके लिए भी जिसके पास ये शेयर है। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए ये स्टॉक गिर क्यों रहा है। ये तो ऑब्वियस सी बात है, अब तक आपको पता चल गया होगा, क्योंकि किसी का स्टॉक अगर 14% डाउन होता है तो वो डेफिनेटली न्यूज ढूंढ ढांड के पता कर ही लेता है। और आजकल की दुनिया में तो भैया हर एक चीज अवेलेबल है, बस समय देने की बात है। अच्छा, अब मैं पहले आपको बताता हूं कि जिसके पास नहीं है उसके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो गिरावट है ये किसी पर्टिकुलर रीजन की वजह से नहीं है, केवल और केवल सेलिंग प्रेशर है। किसकी तरफ से? प्रमोटर्स की। यहां पे कल प्रमोटर्स ने अनाउंस करा 29.88% इक्विटी का सौदा करने जा रहे हैं 1700 के भाव पर, 12% डिस्काउंट पे। ठीक है, कंपनी तो आज भाई 1700 के भी नीचे निकलती हुई दिख रही है और अराउंड मैं आपको एग्जैक्ट प्राइस बताऊं तो 1600 समथिंग ट्रेड कर रहा है ये स्टॉक आपके लिए। अभी स्टॉक अराउंड 1627 के लेवल्स पे आ चुका है, काफी बड़ी गिरावट हो गई है, 300 पॉइंट्स डाउन दिख रहा है स्टॉक। स्टॉक में 1.34 करोड़ शेयर्स का सौदा था 1700 रुपए के भाव पर, जिसमें से अभी पूरी तरीके से सेलिंग हुई ही नहीं है, अभी बची हुई है। तो पहला और इंपॉर्टेंट इसलिए कि अभी कोई अगर इसे 14% डाउन देखकर खरीदने की सोच रहा है तो रुक जाना चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अगर आपके पास है और आप इस गिरावट से डर रहे हो और बेचने की सोच रहे हो तो भी रुक जाना चाहिए। भाई कहना क्या चाहते हो अंकुर भाई, आप, आप सब तो घुमा रहे हो। तो देखिए यहाँ पे सिंपल सी बात चीजें सुनिए, ये स्टॉक फंडामेंटली खराब नहीं है, अच्छा दिखता है। 21 के पीई पे खड़ा है ये स्टॉक आज के सेशन में, 2100 का इसका 52 वीक हाई है एंड 1256 का इसका 52 वीक लो है। आज की गिरावट के बाद जो ये स्टॉक है अराउंड 1600 और 1580 यानी सपोर्ट्स पे पहुंच चुका है ऑलमोस्ट। 6 महीने से बड़ी तेजी चल रही है। आज की करेक्शन जो है वो किसी से सौदा हो रहा है। अब कोई भी सौदा होता है हमेशा स्टॉक नीचे आ जाता है, क्योंकि भाई खरीदने वाले को चाहिए डिस्काउंट, और जब डिस्काउंट चाहिए खरीदेगा तो तभी जब स्टॉक का भाव वहां पहुंचेगा, तो पहुंचा दिया स्टॉक का भाव 1700 पे और उसके भी नीचे। अब सवाल ये कि अभी तो पूरा सौदा हुआ ही नहीं, तो अभी बचा हुआ सौदा है उसके लिए स्टॉक ऊपर भी आएगा। तो ये रीजन है दोनों के लिए। अब आता हूं डिटेल पे, इस डील की डिटेल्स जो सामने आई है अभी तक उसको बताता हूं आपको। यहां पे जो 1.34 करोड़ शेयर्स का सौदा होना था उसमें से अराउंड 75 Lakh Shares का ही सौदा हुआ है अभी तक, यानी ऑलमोस्ट आपके लिए 65 Lakh Shares का सौदा और होना है। समझ रहे हो बात को? अभी आधी हुई है, यानी कि जो मैं अगर एवरेज एवरेज करूं तो ये 29.88 है, ये अराउंड अराउंड अभी आपके लिए 14.5%, 14.7% के समथिंग की इक्विटी का सौदा हुआ है, पूरी इक्विटी का सौदा नहीं हुआ है। ठीक है जी, अब आते हैं इस स्टॉक में क्या करें, अगर है तो, और नहीं है तो क्या ले लें। तो देखिए नहीं है तो आप थोड़ा सा वेट करो, सोलह सौ बीस, छब्बीस, छब्बीस पे ऑलरेडी आ गया है, 1580 तक स्टॉक नीचे में आ सकता है। तो 1600 बेशक आप यहाँ हल्का फुल्का खरीद भी सकते हैं, क्योंकि भाई कोई बॉटम पे नहीं खरीद पाता, तो यहाँ थोड़ा बहुत खरीद भी सकते हैं, क्योंकि इस स्टॉक के बारे में जैसा कि मैंने आपके साथ शेयर करा, खराब नहीं है ये स्टॉक। चलिए मैं इसकी डिटेल देता हूं। सबसे पहले तो ये एक रेजिस्टेंस ग्लास बने, बनाने का काम करती है कंपनी, और उसमें कहीं ना कहीं इसका मार्केट शेयर काफी अच्छा खासा है, और डिफेंसिव काउंटर्स के बीच में इसकी गिनती हो रही है। और डिफेंसिव काउंटर्स के बीच में अगर इसकी गिनती है तो मैं इसका वैल्यूएशन देखूं तो अभी ये 21 के पीई पे दिख रहा है मुझे, भारत डायनामिक्स 28 के पीई पे मिलता है, थर्मेक्स 68 के पीई पे मिलता है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स 15 के पीई पे, प्राज इंडस्ट्रीज 38। तो ये सारे B E M L 42, Kennametal India, ये सारे जो पीयर कंपैरिजन मुझे दिख पा रहे हैं इस समय, वो इससे महंगे ही हैं, सस्ते नहीं है। तो यहाँ पे कंफर्ट आ जाएगा। स्टॉक की बात करें, बुक वैल्यू पर शेयर 148 की, यानी ऑलमोस्ट 10-12 टाइम्स की बुक वैल्यू पे ट्रेड करता है ये शेयर। ओवर 50% मार्केट शेयर है इस कंपनी का इंडिया में इसके कारोबार में, तो इसलिए मैं इसे मोनोपोली भी कह रहा हूं। स्टॉक की बुक वैल्यू मैंने आपके साथ बताई, पीई बता दिया, रिटर्न ऑन इक्विटी 16.1% का है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 14.3% का है। फेस वैल्यू 2 की फेस वैल्यू पे स्टॉक ट्रेड करता है। और कंपनी की बात करें तो इसके आ, मैं आपको नंबर्स बताना चाहूंगा। तो कंपनी ने जो प्रॉफिट पोस्ट करा था सितंबर क्वार्टर में वो 97 करोड़ का था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे 61 करोड़ से बढ़कर 97 हुआ था, और ईयर ऑन ईयर बेस पे 39 करोड़ से बढ़कर 97, यानी ऑलमोस्ट 100% से ज्यादा का जंप था। सेल्स की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे 739 करोड़ से बढ़कर 780 करोड़ पे आई थी, ईयर ऑन ईयर बेस पे 647 करोड़ से बढ़कर 780 करोड़ पे थी। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर्स अभी 56% होल्ड करते हैं, लेकिन इस सेलिंग के बाद कम हो जाएगी। F I I 11.71, D I I 5.61 और पब्लिक के पास 26% के समथिंग का स्टेक है इस कंपनी में। तो ये कुछ इस स्टॉक की डिटेल थी मेरे हिसाब से। नॉर्मल मुझे लगता है ये स्टॉक अगर आपके पास है तो बने रहिए, थोड़ा और गिरता है तो अब यहाँ एवरेज भी करना स्टार्ट करें। फ्रेश एंट्री के लिए भी 1600, 1580, 1550 बहुत अच्छे लेवल हैं जहां आप खरीदारी करके चल सकते हैं। स्टॉक में हेल्दी करेक्शन हो गई है, 2100 से देखें तो ऑलमोस्ट 20% से ज्यादा, सॉरी 40% की ऑलमोस्ट करेक्शन हो गई है इस स्टॉक में। तो मुझे लगता है लेवल्स अच्छे हैं और अब यहाँ पे आप चाहें तो खरीदारी भी करके चल सकते हैं। तो ये मेरी पूरी वीडियो, होप आपको इस समय समझ में आई होगी। एक अपडेट और देना चाहूंगा, डाउ फ्यूचर्स कल की गिरावट के बाद अभी फिर 300 पॉइंट्स की गिरावट दिखा रहे हैं। निफ्टी में देखिए, मैं आपके साथ सुबह से यही कह रहा हूं कि भैया ट्रेड बनेगा ही नहीं आज, क्योंकि आज अगर गिरेगा तो ऊपर जा जाके गिरेगा और ऊपर जाएगा तो नीचे गिर गिर के। अब आज के सेशन में दो बार ऐसा हुआ, हरे निशान से 70 पॉइंट नीचे आ गया, आपको समझ ही नहीं आ रहा। इनफैक्ट मैंने भी कॉल डाली थी और प्रॉफिट भी बना, बट हम पहले निकल गए, तो मजा ही नहीं आ रहा। Telegram पे आपने देखी भी, मतलब 3 पॉइंट के साथ ही निकले हम, लेकिन उसके 5 मिनट में ही हमारा टारगेट आया था, पर हम पहले ही निकल गए। क्या करें, क्योंकि आज मार्केट ही इस प्रकार की है, इसीलिए मैंने पोजीशन तुरंत कटवाई।
क्योंकि मुझे पता ही है ना मार्केट है नहीं, आज ट्रेड वाला था ही नहीं। पहली वीडियो में ही आपके साथ बोला, बट फिर भी मैंने कहा ठीक है करते हैं एक काम, एक तो करना चाहिए ट्रेड, बट नहीं बना। बट मैं भी आपके लिए एक अपडेट जो मैंने आपके साथ शेयर कर रखा है, कल शाम 7 बजे हम लाइव आने वाले हैं अपनी एप्लीकेशन पे अपने Telegram मेंबर्स के साथ, क्योंकि आपकी पोर्टफोलियो पे बात करेंगे अब। तो जुड़ जाइए हमारे साथ। कैसे जुड़ना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, किसका, Telegram का, वहां पे जुड़िए आप हमारे साथ। कल लाइव सेशन, आपके पास कोई भी स्टॉक है आइए बात करते हैं। और मेरी तरफ से कुछ चुनिंदा पिक्स लॉन्ग टर्म के लिए, ये है अभी की मेरी अपडेट। होप आपको वीडियो समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.